हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं गाइड अड्डा यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Duolingo एप्लीकेशंस के बारे में। इस एप्लीकेशंस के हेल्प से आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं। आप में से काफ़ी लोग इंग्लिश सीखना चाहते हैं, इंग्लिश को बोलना चाहते हैं। इस ऐप की हेल्प से इंग्लिश को काफ़ी बेटर कर सकते हैं। इस वीडियो में बताने वाले हैं आपको इसको कैसे डेली रूटीन में Duolingo एप्लीकेशंस को कैसे यूज़ करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सिंपली आपको क्या करना है कि एक छोटा सा काम करना है, गूगल प्ले स्टोर से Duolingo एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपका Duolingo एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। इसके बाद आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देंगे। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे आएगा आई वांट टू लर्न, आप क्या सीखना चाहते हैं। तो हमको इंग्लिश सीखनी है, तो हमको इंग्लिश सीखनी है हिंदी से, तो हम क्या कर लेंगे, इस सबसे पहले वाले ऑप्शन को चूज़ कर लेंगे। इसमें बहुत सारे लैंग्वेज आप जो भी इसमें सीखना चाहते हैं वो सीख सकते हैं, बहुत ऐसी बहुत ही आसानी से इसमें सारी लैंग्वेज को सीख सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल के लिए हम क्या करते हैं, अंग्रेजी सीखें, हिंदी से सीखना चाहते हैं हम इंग्लिश, तो इसको चूज़ कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे कह रहा है कि this will change the app interface to Hindi, मतलब ये एप्लीकेशन क्या होगा, आपको हिंदी में शो करेगा। तो इसके लिए हम ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद आपका Duolingo एप्लीकेशन ओपन होता है। इसके बाद आप यहाँ से भाषा, आप भाषा किस चीज़ के लिए सीख रहे हैं, दिमाग की कसरत के लिए, यात्रा के लिए, परिवार और दोस्त के लिए, पढ़ाई के लिए, नौकरी के अवसर के लिए, संस्कृति के लिए, और अन्य जो हम सीखना चाहते हैं वो क्या हम सीखना चाहते हैं, पढ़ाई के लिए हम चूज़ कर लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस पढ़ाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको चूज़ कर लेंगे, ठीक है, कि हम पढ़ाई के लिए इसको सीखना चाहते हैं, इस एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहते हैं, हम पढ़ाई के पर्पज़ से इसको यूज़ करना चाहते हैं। इसके बाद आप यहाँ से एक लक्ष्य चूज़ कर लेंगे कि आप डेली कितना मिनट इस पे Duolingo एप्लीकेशन पे देना चाहते हैं, ठीक है। तो उसके लिए इसमें काफ़ी ज़्यादा मिनट दिया हुआ है, फाइव मिनट आप चूज़ कर सकते हैं, दस मिनट चूज़ कर सकते हैं, फिफ्टीन मिनट चूज़ कर सकते हैं, ट्वेंटी मिनट चूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए हम क्या करते हैं, आसान चूज़ कर लेते हैं। फिलहाल के लिए हम पाँच मिनट चूज़ कर लेते हैं। आप बाद में अगर आप चाहें तो इसको यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, अपने लक्ष्य को बदल सकते हैं, फाइव से टेन कर सकते हैं, फिफ्टीन कर सकते हैं, ट्वेंटी कर सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। आगे बढ़े पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आएगा कि आपका लेवल क्या है। आप पहली बार इंग्लिश सीख रहे हैं, शुरू से मतलब शुरू से इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो उसके लिए पहले बार ऑप्शन को टिक करेंगे। अगर आप कुछ इंग्लिश में जानते हैं तो उसके लिए दूसरा ऑप्शन टिक करेंगे। तो हम तो हम क्या है कि हम शुरू से सीखना चाहते हैं तो उसके लिए हम पहले वाले ऑप्शन पे टिक कर देंगे।
कि हम पहली बार नए नए इंग्लिश सीखना चाहते हैं। इसके बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए, इस एप्लीकेशन की खासियत यह है कि जो भी आपसे पूछेगा, जो भी जिस जिस भी चीज़ का आपसे मीनिंग पूछेगा, उसके आपको उसके चार ऑप्शन रहेंगे। इसके बाद उस चारों ऑप्शंस में आपको पिक्चर के साथ ऑप्शन रहेगा, तो इससे काफ़ी आसानी हो जाता है इंग्लिश को सीखने में, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे पूछ रहा है गाड़ी का अनुवाद चुने, यानी गाड़ी का अनुवाद यानी गाड़ी है, ठीक है। तो इसमें पहले वाला ऑप्शन तो क्या है, वाटर का बोतल है, इसके बाद चाय रखा हुआ है, इसके बाद हाउस है, इसके बाद आप यहाँ पे कार देख रहे हैं। तो हमको समझ में आएगा, यहाँ से पिक्चर देख के हम बता सकते हैं गाड़ी मतलब कार, यानी कार मेरा वाला ऑप्शन होगा, कार ऑप्शन होगा। इसके बाद इस पर क्लिक करने के बाद आप चेक करें कर सकते हैं, चेक करेंगे तो इसके बाद आएगा आपको सही है, यानी हमने जो ऑप्शन चूज़ किया वो सही है। इसके बाद आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आ रहा ऑप्शन घर का अनुवाद चुने, तो घर, इसमें पिक्चर में चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है, चार पिक्चर दी हुई है। तो इसमें आप देखेंगे कि इसमें मेरा ऑप्शन क्या है, ठीक है। तो हमको घर से घर से घर का अनुवाद चुनना है, तो हम इसमें पिक्चर देखेंगे कि ये मेरा ऑप्शन क्या होगा, राइट होगा। इसमें घर का पिक्चर बना हुआ है। इसके बाद चेक करें, इसके बाद अच्छी तरह से किया, इसके बाद आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है माई हाउस, यानी क्या है, मेरा घर। यहाँ पे क्या होगा, माई हाउस। यहाँ पे आप एक इसमें आपको Duolingo एप्लीकेशन में खासियत ये है कि अगर कोई भी लाइन लिखा हुआ है उसको प्रोनाउंसिएशन करना आपको सिखाएगा कि कैसे उसको बोलते हैं, क्या उसका उच्चारण क्या होगा, कैसे किसी भी लाइन को, किसी भी वर्ड को कैसे बोलते हैं। इसमें आपको Duolingo एप्लीकेशंस में आपको बोल के बता बताएगा भी इस एप्लीकेशंस में। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब क्लिक करेंगे, स्पीकर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको बताएगा कि, कि ये क्या लिखा हुआ है। तो माई हाउस लिखा हुआ है, यानी मेरा घर, ठीक है। इसके बाद चेक करेंगे तो जो हमने आंसर किया वो क्या है, बढ़िया है, सही है। इसके बाद आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे योर हाउस यानी तुम्हारा घर, ठीक है, तुम्हारा घर चेक करेंगे। इसके बाद क्या है, बढ़िया हुआ। जो भी हम ऑप्शन चूज़ कर रहे हैं वो क्या है, मेरा राइट है। तो इसमें एक चीज़ आएगा कि जब भी आपने कोई भी क्वेश्चंस का, कोई भी सवाल का आपने आंसर दिया, अगर वो आंसर सही है तो यहाँ पे ये जो शो हो रहा है वो ग्रीन शो हो रहा है, ठीक है। अगर आपने किसी भी क्वेश्चंस का आंसर अगर रॉन्ग किया, गलत किया, तो ये जो ग्रीन आपको शो हो रहा है वो आपको रेड कलर का शो होगा। चलिए आपको आगे दिखाएं। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है माई कार इज़ बिग. अगर इसको सुनना है आपको कि इसको बोला कैसे जाता है, इसको प्रोनाउंसिएट कैसे करेंगे, तो आप स्पीकर वाले बटन पे क्लिक करके इसको आप सुन सकते हैं। इसके बाद ये क्या बता रहा है कि माई कार इज़ बिग, यानी मेरी गाड़ी क्या है, बड़ी है, ठीक है। इसके बाद चेक करके पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद क्या है, ये मेरा सही उत्तर है, सही आंसर है, तो आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे बता रहा है कि हम एक साथ सीख रहे हैं। आप इस समय nine lakh sixty six thousand two hundred fifty four लोगों के साथ अंग्रेजी का अभ्यास कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद फिर आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे।
इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है योर हाउस इज़ स्मॉल, यानी क्या है, तुम्हारा घर क्या है, छोटा है, ठीक है। आप यहाँ पे इसको सुन सकते हैं ये क्या लिखा हुआ है। तो योर हाउस इज़ स्मॉल, आपको यहाँ पे फिर चूज़ कर लेंगे कि हिंदी में इसका क्या होगा, यानी क्या होगा कि तुम्हारा घर क्या है, छोटा है, ठीक है। इसके बाद चेक कर लेंगे। इसके बाद फिर आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। इसको हम जल, जल्दी जल्दी क्या कर लेंगे, इसको हम इस चैप्टर को पूरा कर लेंगे। इसके बाद क्या है कि मेरा घर छोटा है, यानी मेरा घर छोटा है, यानी my my house is small, ठीक है, चेक कर लेंगे। इसके बाद फिर आगे बढ़े, यानी योर हाउस इज स्मॉल, फटाफट से इसको कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ बता रहा तुम्हारी गाड़ी छोटी है, यानी योर कार इज स्मॉल. इसके बाद फिर आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ बता रहा है कि तुम्हारी गाड़ी छोटी है, यानी your car is small, check करेंगे।
इसके बाद आपको यहाँ पे ये सुनकर शब्द को चुनना है कि ये क्या बोल रहा है, ठीक है। इसके बाद इस पर स्पीकर वाले बटन पे क्लिक कर देंगे।
My car is big.
ये बोल रहा है माई कार इज़ बिग, ठीक है। इसके बाद इसमें चूज़ कर लेंगे my car is big, ठीक है।
My car is big.
इसके बाद चेक कर लेंगे तो क्या है, इसका सही उत्तर है, ये सही आंसर है, सुंदर मतलब, ठीक है।
इसके बाद फिर आगे बढ़े पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपने जो पाँच मिनट का जो आपने लक्ष्य चुना था उसको क्या हुआ, यहाँ से कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। इसके बाद फिर यहाँ पे आपने दो जेम्स आपको कमाए हैं। इसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे ये सारे जो सर्किल आपको दिख रहा है, शब्द वन, शब्द टू, बातचीत, रिश्ते, एक चीज़, अनेक चीज़ को कैसे कैसे हमको यूज़ करना है, कैसे कैसे क्या क्या इसमें वर्ड मीनिंग आपको सीखने को मिलेगा, वो सारे धीरे धीरे क्या होगा आपको जैसे जैसे आप कंप्लीट करेंगे उसी तरह से आपका यहाँ पे ओपन होते चला जाएगा कि अगर आप अगर एक से ज़्यादा चीज़ें हैं तो उसके लिए क्या क्या वर्ड मीनिंग यूज़ करेंगे, क्या लैंग्वेज यूज़ होगा, क्या वर्ड यूज़ होगा। अगर एक चीज़ है तो उसके लिए क्या यूज़ होगा, रिश्ते में क्या क्या वर्ड मीनिंग यूज़ होगा, क्या क्या लैंग्वेज यूज यूज़ होगी। तो आप यहाँ से काफ़ी ज़्यादा आप इंग्लिश को स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। काफ़ी यहाँ पे परिचय, अगर किसी को आपको परिचय देना है तो आप यहाँ से कैसे देंगे उसके बारे में यहाँ से सीख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से खाना पीना के बारे में सीख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से जगह के बारे में, गिनती के बारे में, कपड़े के बारे में यहाँ से सीख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए।